Hey guys so welcome back to my YouTube channel Nandini beauty store. Guys मैं हूं नंदिनी और स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ गाइस, काफ़ी दिन से मैं गोल हो रही थी। एक्चुअल में क्या है कि पार्लर में रश हो रखा था और अभी अभी त्यौहार भी निकले हैं तो मेरे को बिल्कुल टाइम नहीं मिल पा रहा था कि मैं आप लोगों के साथ में रेमेडी शेयर करूँ। तो गाइस आज मैं एक ऐसी रेमेडी शेयर करूँगी जिसे देखने के बाद आपको पूरा यकीन होगा कि जी हाँ गाइस, जब इतने बड़े बड़े लोग होम रेमेडीज़ का यूज़ करते हैं तो हम क्यों पीछे रहें। तो गाइस मैंने एक रेमेडीज़ देखी थी, वो priyanka chopra जी की थी। थंबनेल देखकर आप समझ चुके होंगे। तो देखिए उन्होंने कितना सिंपल इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। कच्चा दूध लिया है, एक चम्मच बेसन लिया है और थोड़ा सा एक पिंच उन्होंने इसमें हल्दी ऐड की है। और जो तीसरा इंग्रेडिएंट है गाइस वो इसमें ऐड करेंगे चंदन पाउडर, ठीक है। तो इन तीन ही चीज़ों का मिक्सिंग करके उन्होंने अपने फेस पर लगाया, हाथ पर लगाया और उसके बाद जो उनके फेस और हाथ पर ग्लो आ रहा था बहुत ही देखने लायक था। तो आप लोग इतनी जल्दी डिमोटिवेट क्यों हो जाते हैं कि कुछ नहीं होता है रेमेडीज़ में? आप कंटिन्यू यूज़ करके देखिए गाइस, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। तो चलिए गाइस रेमेडी को तैयार कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने भी एक चम्मच बेसन ले लिया था, उसमें एक पिंच जो है हल्दी ऐड की, एक चम्मच के समथिंग गाइस मैंने ऐड कर लिया चंदन पाउडर और आपने मिक्सिंग के अकॉर्डिंग इसके अंदर कच्चा दूध ऐड कर लेना है, ठीक है। बाई चांस अगर आपके पास में कच्चा दूध नहीं है तो आप रॉ मिल्क यूज़ कर सकते हैं। रॉ मिल्क नहीं है तो कच्चा दूध यूज़ करें, कच्चा दूध नहीं है तो आप बॉयल दूध भी यूज़ कर सकते हैं, बट उसकी मलाई बिल्कुल भी ना लें, ठीक है। अच्छे से आपने मिक्सिंग कर लेनी है और मिक्सिंग अच्छे से एक पेस्ट बना करके तैयार करना है जो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तीनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद में आप देखिए यहाँ पर जो है मेरा पेस्ट बन करके तैयार हुआ जा रहा है। तो उससे पहले आपने क्या करना है, जब आप रेमेडी करेंगे तो आपको सबसे पहले अपने फेस को वॉश कर लेना है। जी हाँ गाइस, फेस की क्लीनिंग बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप makeup कर रहे हैं तभी भी आपने सबसे पहले फेस को वॉश करना है, अगर आप रेमेडी कर रहे हैं तभी आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है, ठीक है। तो ये देखिए मेरा पेस्ट बन करके तैयार हो चुका है और अब गाइस मैं इसे अपने फेस पर लगाना स्टार्ट करूंगी, लेकिन इससे पहले मैं अपने बालों को अच्छे से कर लूँगी टाई। तो ये देखिए गाइस मैंने यहाँ पर अच्छे से अपने बालों को जो है बांध लिया है। आप भी खुले बालों में बिल्कुल भी ना करें क्योंकि बेसन है, आप जानते हैं काफ़ी चिपक जाता है बालों में और ये हमारी स्किन की सबसे ज़्यादा हेल्प करता है। जब हमारी स्किन के छोटे छोटे रुए बेबी हेयर्स होते हैं उनको निकालने में भी ये बहुत हेल्प करता है, ठीक है गाइस। तो अब मैं यहाँ हेयर बैंड लगा लूँगी और इसके बाद में गाइस मैं यहाँ पर लगाना शुरू करूँगी अपनी ये होम रेमेडीज़, ठीक है। आपने अगर कोई makeup शेकअप कर रखा है तो उसको भी अच्छे से रिमूव कर दें। मैंने कोई makeup नहीं किया हुआ है बट मैंने बस बिंदी लगाई थी, उसको मैंने निकाल दिया। और अब गाइज मैं ब्रश की हेल्प से इसे अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लूँगी। आपने भी ब्रश की मदद से कर लेना है। अगर आप ब्रश नहीं कर सकते हैं आप हाथों से भी इस रेमेडी को अपने फेस पर यूज़ कर सकते हैं। गाइज ये इतनी अच्छी रेमेडी है। बेसन आप जानते हैं हमारी स्किन की टैनिंग को दूर कर देता है, सनबर्न को दूर कर देता है। इसमें बहुत से ऐसे प्रोटीन्स होते हैं ना जो हमारी स्किन को स्मूथ बना देता है और फेयरनेस यानी कि स्किन पर एक गोरापन लाने में बहुत अच्छा काम करता है गाइस। कच्चा दूध हमारी स्किन के सन टैन को अच्छे से निकाल देगा, स्किन में एक नेचुरल मॉइस्चर देगा और जो इसके अंदर हल्दी ऐड की है जो गाइस टर्मरिक होती है, हमारी स्किन के जैसे पिंपल्स निकल आ जाते हैं या गंदगी हमारी स्किन पर इकट्ठा जमा हो जाती है उसको निकालने में बहुत हेल्प करती है और ये सनबर्न को भी कंट्रोल करती है। चंदन पाउडर गाइस स्किन पर टाइटनेस देगा, फेयरनेस देगा और स्किन को अंदर से कूलिंग देगा। तो ये सारी चीज़ें मिलकर के मिक्स होकर के गाइस एक अच्छा इंग्रेडिएंट बन करके जब तैयार हो जाता है, एक मास्क आपका बन करके तैयार हो जाता है ना, तो ये समझ लीजिए एक फेशियल जैसा निखार आपके फेस पर देता है। बट एक बार के करने से कुछ नहीं है, आप लोगों को विश्वास करना चाहिए। आप पार्लर में भी जाते हैं, आप देखते हैं काफ़ी अच्छे नॉर्मल फेशियल जो है 500 से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन कभी जब आपने कुछ किया ही ना हो, आपने देखा होगा कि काफ़ी लोगों की स्किन बहुत गंदी होती है और वो पार्लर में जाकर फेशियल भी कराए आते हैं, उसके बाद भी आ, सामने वाला पर्सन देखकर एक ही बात बोलता है, कोई ग्लो नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि वो अपने स्किन के साथ में कंटिन्यू नहीं था। इसी तरीके से गाइज होम रेमेडीज़ का भी होता है। अगर आप इनका रेगुलर यूज़ करते हैं ना गाइज, तो कम से कम आपने पंद्रह दिन भी रेगुलर यूज़ किया, उसके बाद जो आपको रिजल्ट मिलते हैं वो एकदम देखने लायक होते हैं। तो देखिए गाइज यहाँ पर मुझे 10 मिनट हो चुके हैं, मैंने इसको लगा लिया था। तो आप चाहें डायरेक्टली भी हटा सकते हैं और अगर आपकी स्किन पर आपको लगता है डेड लेयर जल्दी इकट्ठी हो जाती है, आपको वाइट हेड्स की प्रॉब्लम हो जाती है, आपके नोज़ पर भी छोटे छोटे से दाने आ जाते हैं, स्किन पर दाने आ जाते हैं, तो उसके लिए एक बहुत अच्छे स्क्रब का भी काम करती है। ठीक है, तो आप उसके लिए क्या करेंगे, इसको डायरेक्टली अपनी स्किन से नहीं हटाएंगे, आपने अपने फेस पर अच्छे से स्प्रे कर लेना है रोज़ वाटर का या आप सादा पानी का भी कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आप हल्के हल्के हाथों से अपने पूरे फेस की मसाज करना स्टार्ट कर देंगे। मसाज करने से क्या होगा गाइस, आपका ब्लड सर्कुलेशन जब चलना शुरू हो जाएगा तो आपकी स्किन अपने आप नेचुरल ग्लो करने लग जाएगी और काफ़ी अच्छी और खूबसूरत भी हो जाएगी। तो देखिए गाइस, नोज़ पे भी आपने मसाज करनी है, चेक्स पे भी करनी है, यानी फुल फेस आपको अच्छे से इसकी मसाज करनी है। कम से कम आपने 10 मिनट इसको रखने के बाद में 10 मिनट से 10 से 15 मिनट आप जितनी अच्छी अपने फेस की मसाज कर लेंगे ना, उतना ही अच्छा बेनिफिट्स रेमेडी आपकी स्किन पर लाने लगती है। देखिए गाइस, इस तरीके से आपको मसाज करनी है। इसके कितने अच्छे फ़ायदे हैं, अगर आप इसे रगड़ करके निकालते हैं तो ये आपकी स्किन की जो है, काफ़ी बच्चे जो होते हैं वो अपनी स्किन के बालों से बहुत परेशान होते हैं, बेबी hair से, फेशियल hair से बहुत परेशान होते हैं, वो भी धीरे धीरे इसमें रिमूव होने लगते हैं। आप अगर पंद्रह दिन लगातार करेंगे ना तो आप देखेंगे सच में अगर आपकी नेचुरल ग्रोथ है ना तो वो तो बिल्कुल पूरी तरीके से ख़त्म हो ही जानी है। और कभी कभी ऐसा होता है बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, किसी किसी को हार्मोन्स प्रॉब्लम होती है, तो उनका हम कुछ नहीं कह सकते गाइस, कुछ भी कोई कुछ नहीं कर सकता उनका, तो फिर एक ही सोल्यूशन होता है कि पार्लर में जाएँ और वैक्स कराएं। बट जिनकी नेचुरल hair ग्रोथ होती है उनको ये अच्छे से रिमूव कर देती है। देखा था ना, आ, सुना भी है कि जब बचपन में बच्चे छोटे होते हैं तो उनकी लोइयां की जाती है तो उनकी स्किन पर बाल इतनी जल्दी नहीं आते हैं, और जिन बच्चों की लोई नहीं होती है तो उनकी स्किन पर बाल प्रॉपरली आ जाते हैं। तो आप देख सकते हैं गाइस, मैंने एक साइड से क्लीन किया तो फेस देखिए आपने, मैंने काफ़ी दिन में अपनी स्किन की केयर कर रही थी क्योंकि बिल्कुल टाइम नहीं मिल पा रहा था गाइस, मैं वीडियोस भी नहीं डाल पा रही थी।
makeup चल रहे थे, पार्टी makeup, ब्राइडल makeup चल रहे थे और फिर घर का भी काफ़ी सारा काम हो जाता है गाइस। त्यौहार भी अभी निकल के गए तो मैं बिल्कुल भी वीडियोस नहीं डाल पा रही थी। बट आज मुझे थोड़ा सा ख्याल आया अपनी स्किन का, तो मैंने देखा कि मच्छरों ने जो है मेरे फेस को पूरी तरीके से घायल कर रखा था, खा रखा था और स्किन भी काफ़ी डल हो रही थी। मैंने सोचा क्यों ना कुछ कर लिया जाए ताकि मुझे एक अच्छी फ्रेशनेस मिले। तो आप देख सकते हैं कि देखिए स्किन कितनी अच्छी लग रही है, फेयर भी नज़र आ रही है और काफ़ी अच्छी और साफ भी लग रही है गाइस। तो ये देखिए एक बार में तो कभी कोई भी जादू नहीं होता है, आप इसको रेगुलर यूज़ करिए। और हाँ गाइस, मेरी बताई गई रेमेडीज़ आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मैं अपने वीडियोस में लाती हूँ आप लोगों के लिए बड़ी अच्छी अच्छी जानकारी जो बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ में होती है। So bye guys, take care, अपना ख्याल रखें, मुझे ढेर सारा प्यार।